चीन जहां एक तरफ दुनिया के कई देशों को अपने कर्ज जाल में फंसा रहा है, मालदीव से लेकर श्रीलंका और पाकिस्तान जैसे देशों में बर्बादी फैला रहा है, वहीं दूसरी ओर ऐसा करके उसकी खुद की हालत भी खस्ता हो चुकी है और अब वो भारत के सामने भी शायद ही टिक पाए। ऐसा अगर हम कह रहे हैं तो इसके पीछे वाजिब कारण भी है।
उसको बोले कि सर हमारी ना कंट्री की हालत खराब है, वो सुनना ही नहीं चाहते और जो आके बताता है उसका गला काट दिया जाता है। तो इस डर में कि भैया मैं अपना गला क्यों कटवाऊं, तो कोई जाके बताता ही नहीं है कि सर हमारी हालत ना बड़ी खराब है।
तो क्या हुआ, टिबेट कार्ड खेला इसने, xi jinping ने फोन करा होगा आसिम मुनीर को, ओए भाई जरा कुछ कर, यहाँ तो यार टिबेट कार्ड मेरे पीछे पड़ने हैं, वही पैसे रख, शुरू हो जा। Asim Munir said yes sir, और उसने अपने टट्टू चलाए और राइसी में अटैक हो गया।
Why are we doing this? Why have we got the capability to do this is the more important thing, right? Look at it. Is it only this we are doing? This is Financial Times last week. It says thousands of Chinese tech workers fail to get Indian visa. We're not giving them visas. We're not letting the Chinese get enter.
अब
उम्मीद थी इस बार सरकार बदलने की, चाइना को एक मौका मिल जाता रिवाइव करने का, वो नहीं मिल पाएगा।
चाइना ही सुपर पावर बनता और भारत ही उसकी हेल्प करता अगर मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं बनते। चाइना को मार्केट चाहिए अपने आप को आगे लेके जाने के लिए, उसकी मार्केट नहीं है। भारत ने अपनी मार्केट बंद की हुई है, यानी कि मोदी जी ने मार्केट बंद की है। यूरोप अमेरिका की हैसियत नहीं है। पूरी कोशिश थी कि मोदी जी को हराया जाए।
का नाम सुन के xi jinping के पीछे यहां से ना धुआं निकलना शुरू हो जाता है, क्योंकि भारत को ये चीज समझ में आ गई कि भाई ये पाकिस्तान का काम नहीं है, पाकिस्तान के सॉरी टू से पिछवाड़े में इतना दम नहीं है कि कुछ ऐसा कुछ कर सके, क्योंकि ठुकाई बहुत होगी। अब उसके डर से चाइना लाइन ऑफ कंट्रोल पे भी थोड़ा सीधी चीजें कर रहा है, यार मैं कम्युनिकेशन लगा देता हूं, मैं तुमको ये लगा देता हूं, मैं वो लगा देता हूं। कल रात को जो लाइन ऑफ कंट्रोल में ठोका है, पता नहीं कितनी चाइनीज इंफ्रास्ट्रक्चर को भी ठोका होगा।
कोविड के टाइम पर सारी कंपनीज बंद हो गई हैं और आज वो lady being a chairman of the company Zomato जैसी कंपनी में डिलीवरी लेडी का काम करती है।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। जैसा कि आपने क्लिप में देखा, चीन की हालत दिन पर दिन खराब होते जा रही है। दुनिया भर में कर्ज बांटने वाला चीन आज उसकी खुद की बड़ी बड़ी कंपनियां डूबती दिख रही हैं। चाइना की सबसे बड़ी कंपनी, जो चाइना की इकोनॉमी का सबसे बड़ा स्टेक माना जाता था, रियल एस्टेट, वो पूरी तरीके से बर्बाद हो गई है। दुनिया भर में कोरोना फैलाने के बाद चीन की इकोनॉमी ऐसी गिरी कि आज तक उठ नहीं पाई। ऊपर से भारत से पंगा लेने के बाद चीन का सुपर पावर बनने का सपना भी टूटता दिख रहा है। भारत ने चीन की कंपनियों पर इतने प्रतिबंध लगा दिए कि अब चीन की कंपनियां की हालत खराब होती जा रही है। बीते इलेक्शन में चीन को उम्मीद था कि पीएम मोदी नहीं आएंगे और अपना पूरा दम लगा दिया कि पीएम मोदी दोबारा ना आ सके, लेकिन इसके बावजूद चीन को मुंह की खानी पड़ी। पीएम मोदी के दोबारा आने के बाद भारत ने चीन की कमर और तोड़ दी। एक तरफ चीन की इकोनॉमी की हालत खराब होते जा रही है, वहीं दूसरी तरफ भारत की इकोनॉमी नए रिकॉर्ड बना रही है। हाल ही में भारत के फॉरेन रिजर्व ने एक नया रिकॉर्ड बना डाला। एक तरफ पूरी दुनिया की हालत खराब होते जा रही है, वहीं दूसरी तरफ भारत एक अलग ही दिशा में आगे बढ़ रहा है। भारत का फॉरेन रिजर्व इक्कीस जून को इक्यासी पॉइंट छह करोड़ डॉलर बढ़कर छह सौ तिरेपन पॉइंट सात एक डॉलर बढ़कर हो गई। इससे पहले भारत का फॉरेन रिजर्व इतना कभी नहीं था। ये एक नया रिकॉर्ड है। आइए हम पूरी वीडियो देखते हैं।
चाइना जो इकोनॉमिक सुपर पावर लगभग बन चुका था और अभी है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन उस सुपर पावर के पास जो ताकत थी, जो एक स्टेमिना था, वो खत्म सा होता हुआ नजर आ रहा है। बड़ी बात, दुनिया के क्या देशों के साथ चाइना का वो वाला इन्फ्लुएंस नहीं रहा जो पहले था, क्योंकि अफ्रीका से भी नेगेटिविटी आनी शुरू हो चुकी है। मालदीव्स में खूब ताकत लगाई, लेकिन मालदीव के राष्ट्रपति मोदी जी के साथ बैठ के जिस तरीके से हंसते हुए खाना खा के गए हैं, पूरी दुनिया हिली हुई थी कि भाई ये हुआ क्या। इकोनॉमी की भी हालत बुरी है।
बड़ी बार सुना होगा कि जी यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग डाउन आ गई, एक्सपोर्ट के ऑर्डर्स नहीं है, माल बाहर नहीं जा रहा, रियल एस्टेट डूब गया है, जी डी पी जो है पांच परसेंट पे राइज करनी चाहिए थी वो तो माइनस टू परसेंट पे है। आपने बड़ी बातें ये सुनी होगी। यहाँ पर रेस्टोरेंट बंद हो रहे हैं, मॉल बंद हो गए, लोगों के पास खाने को पैसे नहीं है, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन अगर मैं सारा कुछ नटशेल देखूं, और कोविड था, कोविड के बाद इन्होंने अपनी इकोनॉमी को खोलने की भी कोशिश करी, लेकिन उसके बाद भी कुछ भी यहाँ पर नहीं हुआ। रीजन क्या है और क्या यहाँ पर जो xi jinping है वो इस इकोनॉमी को ठीक क्यों नहीं कर पा रहे, इसको रिस्टोर क्यों नहीं कर पा रहे, कॉन्फिडेंस इतना लो है उसको ऊपर क्यों नहीं लेकर आ पा रहे। तो मुद्दा ये आता है कि xi jinping इस सारी चीजों को ठीक क्यों नहीं कर पा रहे। ठीक कर सकते हैं, हर चीज उनके हाथ में है, सारी पावर उनके हाथ में है। शायद जो माओ थे उनके पास जितनी पावर थी उससे ज्यादा पावर xi jinping के पास आ चुकी है। पहला, लोग बोलते हैं कि यार हो सकता है कि xi jinping को पता ही ना हो, he doesn't know. And when you say कि he doesn't know, इसका मतलब है उसे पता ही नहीं है कि मेरे कंट्री में प्रॉब्लम चल भी रहा है। अब उसका रीजन क्या है? रीजन ये है कि xi jinping की एक स्ट्रांग पर्सनालिटी है। He doesn't like anybody criticising him, he doesn't like anybody कि या कोई आकर उसको बोले कि सर हमारी ना कंट्री की हालत खराब है, वो सुनना ही नहीं चाहते, और जो आके बताता है उसका गला काट दिया जाता है। तो इस डर में कि भैया मैं अपना गला क्यों कटवाऊं, तो कोई जाके बताता ही नहीं है कि सर हमारी हालत ना बड़ी खराब है। लेकिन आपको लगता है कि इतने बड़े कंट्री का प्रेसिडेंट होके उसे पता ही ना हो कि मेरी कंट्री की हालत खराब है, इवन दो वहां पर जाकर कोई बताता नहीं है उसको कि भाई हमारी कंट्री की हालत खराब है, कि उसे पता है कि क्या है प्रॉब्लम क्या है, लेकिन उसे पता ही नहीं है कि करना क्या है। He knows what the problem is but he doesn't know what to do. आप उसके ऊपर विश्लेषण करते हैं कि he doesn't know what to do because plate के ऊपर इतना ज्यादा प्रॉब्लम्स है, कुछ कहने की बात नहीं है। जितने कंट्रीज आसपास में है सबके साथ प्रॉब्लम है। ताइवान का स्यापा अलग से है, साउथ चाइना का स्यापा अलग से है, ट्रेड वॉर पूरे दुनिया के साथ शुरू हो चुकी है, भारत ने वाट लगाई हुई है। क्यों? चाइना जहां जहां पर अपनी स्पेस को भरने की कोशिश कर रहा है, जहां पे अमेरिका की स्पेस खत्म होती जा रही है जियोपॉलिटिक्स के अंदर, वहां भारत भी दस्तक दे रहा है।
भारत वहां मजबूती से काउंटर कर रहा है। और बड़ी उम्मीद थी इस बार सरकार बदलने की,
अब हाँ, और चाइना ने पूरा जोर लगाया।
और अगर ये सरकार बदल जाती तो शायद चाइना को एक मौका मिल जाता रिवाइव करने का, वो नहीं मिल पाएगा।
चाइना को मौका नहीं मिलता, चाइना ही सुपर पावर बनता और भारत ही उसकी हेल्प करता अगर मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं बनते। और यही उनका जो टाइमलाइन है।
यानी इंडियन रिसोर्सेज से चाइना चाइना का डेवलपमेंट होता।
यस, because China को मार्केट चाहिए अपने आप को आगे लेके जाने के लिए, उसकी मार्केट नहीं है। भारत ने अपनी मार्केट बंद की हुई है, यानी कि मोदी जी ने मार्केट बंद की है। यूरोप अमेरिका की हैसियत नहीं है आज की डेट में चाइना से माल मंगवाने की, और अपने अपने सर्वाइवल के लिए वो लड़ रहे हैं। अफ्रीका के पास रिसोर्सेज नहीं है कि वो चाइना को इतनी मार्केट दे सके। That means Bharat ही एक ऐसा कंट्री है जहां पर वन पॉइंट फोर बिलियन अमीर ज्यादा रहते हैं, पैसे अच्छे हैं, we can spend money and we can support China also. इसीलिए पूरी कोशिश थी कि मोदी जी को हराया जाए। और जो xi jinping की जो प्रॉब्लम्स हैं, वो प्रॉब्लम्स हरी जी सिर्फ ये नहीं है कि जियो पॉलिटिक्स में पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं। गवर्नमेंट का डेट आपको मालूम है कितना ज्यादा है, रियल एस्टेट की क्राइसिस है, यहाँ पर जो जॉब्स हैं वो मिल नहीं रही। थर्टी टू फोर्टी परसेंट तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट हो गया है चाइना के अंदर, every second person is unemployed. और जो मैं आपको एक जिसको बोलते हैं दुख भरी कहानी है कि एक लेडी की, she was a client of mine, और मैंने उसको दो साल मैंने काम किया, and from two factories we went to four factories, very very high highly rising एक कंपनी थी। कोविड के टाइम पर सारी कंपनीज बंद हो गई हैं और आज वो lady being a chairman of the company Zomato जैसी कंपनी में डिलीवरी लेडी का काम करती है। आप सोच कर देखिए, आप सोच कर देखिए, चार बड़ी कंपनीज की मालिक, मोर देन हंड्रेड कंट्रीज में एक्सपोर्ट हो रही हो, आज सारी कंपनियां बंद हो गई हैं क्योंकि एक्सपोर्ट के ऑर्डर्स नहीं है। अपने बोझ के नीचे वो कंपनी दब कर खत्म हो गई और उसकी जो चेयरमैन है वो जोमेटो में डिलीवरी लेडी का काम कर रही है। xi jinping को पता ही नहीं लग रहा कि मैं ठीक करूं तो करूं कैसे।
अब नैन्सी पेलोसी एक ऐसा कैरेक्टर है जिसका नाम सुन के xi jinping के पीछे यहां से ना धुआं निकलना शुरू हो जाता है। आपको याद होगा पहले जब नैन्सी पेलोसी गई थी ताइवान, तो यहां तक कि ग्लोबल टाइम्स के एक पुराने एडिटर ने बोल दिया था हम तो प्लेन उड़ा देंगे, भैंस क्या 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 फर्क पड़ता है, हम प्लेन बस ठका ठक नैन्सी पेलोसी का प्लेन हवा से उड़ा देंगे। यहां तक की चीजें चाइना ने बोली थी, बहुत फ्रस्ट्रेट हो गए थे, कर कुछ पाए नहीं थे। अब नैन्सी पेलोसी जो मर्जी कह लो यार, लेफ्टी की रानी, ये वो जो मर्जी कह लो, जो मर्जी कह लो, दम है आंटी। तो क्या हुआ, टिबेट कार्ड खेला इसने, xi jinping ने फोन करा होगा आसिम मुनीर को, भाई जरा कुछ कर, यहाँ तो यार टिबेट कार्ड मेरे पीछे पड़ने, वही पैसे रख, शुरू हो जा। Asim Munir said yes sir, और उसने अपने टट्टू चलाए और राइसी में अटैक हो गया।
राइसी में अटैक तो हुआ हुआ, लेकिन भारत का रिटेलिएशन पाकिस्तान की तरफ जो आया वो आया, अननोन गनमैन चनमैन ये वो वो सब चल रहा था। लेकिन जो अटैक एक्चुअल आया, और ये चीज मैंने पहले भी कवर करी है, वो आया चाइना की तरफ, क्योंकि भारत को ये चीज समझ में आ गई कि भाई ये पाकिस्तान का काम नहीं है, पाकिस्तान के सॉरी टू से पिछवाड़े में इतना दम नहीं है कि कुछ ऐसा कुछ कर सके, क्योंकि ठुकाई बहुत होगी। अब उसके डर से चाइना लाइन ऑफ कंट्रोल पे भी थोड़ा सीधी चीजें कर रहा है, यार मैं कम्युनिकेशन लगा देता हूं, मैं तुमको ये लगा देता हूं, मैं वो लगा देता हूं। कल रात को जो लाइन ऑफ कंट्रोल में ठोका है, पता नहीं कितनी चाइनीज इंफ्रास्ट्रक्चर को भी ठोका होगा।